हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Rekha Recipe में। आज मैं भिंडी फ्राई करने जा रही हूँ, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने 200 ग्राम भिंडी को अच्छे से धो के रख लिया है। अब मैं इसको काट लूँगी। मैं दिखा रही हूँ मैं कैसे काट रही हूँ। तो ऐसे इसका हेड और टेल दोनों साइड से काट दें और ऐसे बीच से ऐसे कट लगाएं। इसके अंदर हम मसाला भरेंगे। बस इसी तरह से सारे भिंडी को हम काट लेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से काट लिया। चलिए अब मसाला बनाते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है दो चम्मच बेसन का, ये छोटा वाला चम्मच है, जो चम्मच हम लोग खाना खाने में यूज करते हैं। आधी चम्मच अमचूर पाउडर, ये मसाला वाला चम्मच है छोटा वाला, और आधी चम्मच नमक का। उसके बाद यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी का, मिर्ची पाउडर आधी चम्मच, धनिया पाउडर आधी चम्मच, छोटा वाला चम्मच यूज करें। अब हम यहाँ पर डालेंगे Garam masala. मैंने सारे मसाला एक ही चम्मच से आधे आधे चम्मच करके लिया है और दो चम्मच बेसन लिया है। अब सारी चीज़ों को मिला लें। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मसाला का एक पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, बस इतना ही पानी डालना है, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है। चलिए अब भिंडी में भरते हैं मसाले को। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ चम्मच से आप कैसे भरते हैं। इस तरह से चम्मच में लगाएं और भिंडी के बीच में रख के इस तरह से मसाले को फैला दें। लेकिन मैं इसको हाथ से भरूंगी, जो हमारा अपना देसी तरीका है, मैं उस तरह से भर भर लूँगी फटाफट से। ये मैं आपको दिखा रही हूँ बस। चलिए अभी एक भिंडी को मैं हाथ से भी भर के दिखा देती हूँ। इस तरह से भिंडी लिया, भिंडी को बीच से ऐसे बस मसाला डाला और ऐसे। तो यहाँ पर मैंने सारे भिंडी में मसाले भर लिए। चलिए अब कढ़ाई की तरफ चलते हैं। बस कढ़ाई गर्म होते हैं उसमें दो से तीन चम्मच तेल का डालेंगे। ज़्यादा तेल नहीं डालें यहाँ पर, भिंडी जल्दी पक जाती है। तेल को गर्म होने दें, उसके बाद इसमें सारा भिंडी डाल देंगे। यहाँ पर मैं सरसों का तेल यूज कर रही हूँ, आप रिफाइंड भी लें, किसी भी तेल में बना सकते हैं। बस एक मिनट बाद यहाँ भिंडी को चेक करेंगे, अंदर से जल तो नहीं रहा है हमारी भिंडी, सही है बिल्कुल। इस तरह से पलट दें।
बेसन को यहाँ पर भूनने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। आँच कम करके पकाएंगे, अंदर में बेसन अपने आप पक जाएगा और इसका एक अलग स्वाद आता है। बस इस तरह से पलट दें। मैं यहाँ पर बिना ढके हुए बना रही हूँ। आप गैस कम करके भिंडी को एक दो मिनट के लिए ढक दें, लेकिन बीच में चेक करते रहें। बस यहाँ पर भिंडी हमारी पक गई है, भिंडी बनके तैयार है। चलिए मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। लीजिए, भिंडी बनके तैयार है। इसको आप गरम राइस, दाल किसी के भी साथ खाइए, ये बहुत अच्छी बनती है, बहुत अच्छा स्वाद आता है एक। तो यहाँ पर मैं सजेस्ट करूँगी कि आप एक बार अपने घर में ये Besan wali Bhindi ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही जल्दी और फटाफट बन जाने वाली सब्ज़ी है ये। रेसिपी पसंद आती है मेरे चैनल को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।